हेलो एवरीवन, TCHNOPEDIA में आपका स्वागत है। मेरा नाम है आसिफ और आज हम बात करने वाले हैं मोटोरोला की तरफ से एक इंटरेस्टिंग फोन आने वाला है जिसका नाम है Motorola Edge 30 Ultra। वैसे तो सिर्फ इसका नाम नहीं, इसका performance भी अल्ट्रा लेवल है। ओवरऑल इसका camera बोलिए, display बोलिए, कुछ भी बोलिए, battery सब कुछ टॉप नॉच है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सब कुछ इन डिटेल बात करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे इसका display और प्रोटेक्शन के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे display में आपको 6.7 इंच का ओलेड display मिलेगा जो कि वन बी कलर के साथ आएगा। साथ में 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट मिल जाएगा। और वहीं प्रोटेक्शन में यहाँ आपको फ्रंट और बैक दोनों ही में ग्लास बॉडी मिल जाएगा जो कि गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन के साथ आएगा। तो ओवरऑल इसका display और प्रोटेक्शन में आपको अप्स एंड डाउन्स कुछ देखने नहीं मिलता है। बहुत अच्छा display इसके अंदर आपको मिल रहा है। मल्टीमीडिया यूज करिए, गेमिंग करिए या कुछ भी करिए, इसके अंदर का जो display साइज है वो भी बड़ा है और ऊपर से इसके अंदर का पिक्सल्स भी बहुत अच्छा है, तो आपको सब कुछ क्लियरली दिखाई दे देगा। तो अब हम लोग आ जाते हैं इस फोन का performance पर, जो कि हर एक फोन का कोर पॉइंट होता है। यहाँ पे आपको Qualcomm Snapdragon 8 plus Gen 1 का प्रोसेसर मिलता है जो कि एक 4 नैनोमीटर प्रोसेसर चिपसेट है। साथ में अगर ग्राफिक्स कार्ड का बात करें जो कि अलग से इनबिल्ड आता है इसके अंदर का जीपीयू, उसमें आपको एड्रीनो 730 का जीपीयू मिलता है जो कि हाई एंड गेमिंग करिएगा या एडिटिंग करिएगा या कुछ भी आप वीडियो एडिटिंग करिएगा तो वहाँ पे आपका जीपीयू बहुत हेल्प करेगा बूस्ट करने के लिए और ओवरऑल आपको हीटिंग से बचाएगा। और वहीं 8 प्लस जेन वन प्रोसेसर तो टॉप नॉच है, इससे ऊपर कोई प्रोसेसर आता नहीं है, तो यहाँ पे आपका कोई भी कंपटीशन नहीं है। ओवरऑल सबसे flagship लेवल प्रोसेसर यहाँ आपको मिल जाएगा। तो गेमिंग करिए, एडिटिंग करिए, कुछ भी करिए, जीपीयू और प्रोसेसर दोनों ही बहुत हेल्प करेगा। हीट इशू आपका इसके अंदर नहीं आएगा और ओवरऑल बहुत इनहेंस गेमिंग और एडिटिंग सब कुछ आप यहाँ कर सकते हैं। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं इस फोन का camera का, जो कि इस फोन का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होने वाला है। यहाँ पे आपको बैक में ट्रिपल camera मिलेगा जो कि तीनों ही के अंदर हाई लेवल लेंसेज आएगा, जिसका प्राइम camera है 200 मेगापिक्सल का, जिसके अंदर आपको प्राइम camera मिल जाएगा मेन। सेकंड आएगा आपका अल्ट्रा वाइड camera जो कि 50 मेगापिक्सल का है, जो कि 117 डिग्री तक का आपका व्यू ऑफ फील्ड एंगल ले सकता है। और साथ में तीसरा camera आएगा 12 मेगापिक्सल का जो कि टू एक्स डिजिटल जूम के साथ आएगा, जिसको बोलते हैं टेलीफोटो लेंस। और वहीं बात रहा इसका वीडियो रिकॉर्डिंग का, तो यहाँ पे आपको प्राइम लेंस जो कि 200 मेगापिक्सल का, वहाँ पे ओ I S मिल जाता है जो कि होता है ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन। वहाँ होगा ये, जब आप वीडियो लीजिएगा और आपका हैंड शेक करेगा तो ओ I S आपका स्टेबलाइज कर देगा वीडियो को और आपको एट द एंड सॉफ्टवेयर में स्टेबलाइज वीडियो मिल जाएगा। रहा बात इसका कि camera कितना अच्छा शूट करेगा, तो यहाँ पे आपको मैक्सिमम एट के थर्टी एफ पी एस तक का वीडियो रिकॉर्डिंग मिल जाता है। और यहाँ तक बात खत्म नहीं होता, ऐसा नहीं है कि बैक camera ही आपको सिर्फ अच्छा दिया, फ्रंट camera आपका 60 मेगापिक्सल का है। जी हाँ, 60, 16 नहीं, वन सिक्स नहीं, सिक्स जीरो, सिक्सटी मेगापिक्सल का बैक camera नहीं, फ्रंट camera मिलेगा यहाँ पे आपको जो कि फोर के शूट कर देगा थर्टी एफ पी एस तक। तो भाई यहाँ पे camera में कुछ बताने या समझाने का बचा नहीं है। मोटोरोला इतना बड़ा बड़ा मेगापिक्सल फेंक के मारा कि हम लोग हैरान परेशान हो गए हैं। तो इतना समझिए कि ओवरऑल मेगापिक्सल अच्छा है तो ओवरऑल वीडियो क्वालिटी अच्छा होना चाहिए। लेकिन जब ये निकलेगा, लॉन्च होगा इंडिया में, जब ये आएगा तो पता चल जाएगा कि क्वालिटी अच्छा है किसी मेगापिक्सल।
ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे सब कुछ डिपेंड करता है कि इमेज प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर इसके अंदर कितना अच्छा और आउटपुट कितना अच्छा मिलेगा जब आप एक फोटो या वीडियो रिकॉर्ड कर लीजिएगा तो। तो चलिए अब हम लोग कैमरा का सदमा से आगे बढ़ के battery के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे आपको battery में भी कुछ कम नहीं छोड़ा, चार हज़ार छह सौ दस एम एच का battery देता है और साथ में एक सौ पच्चीस वॉट का फास्ट चार्जर, जो कि क्लेम करता है कि 100% चार्ज आपको सिर्फ 19 मिनट्स के अंदर करके दे देगा। तो यहाँ पे अगर बात करें अब तक का स्पेसिफिकेशन क्या क्या आपको मिल रहा है अच्छा और क्या बुरा, तो यहाँ पे आपको सब कुछ ही अच्छा मिल रहा है। Display top notch, processor top notch, camera कुछ ज़्यादा ही टॉप नॉच, और साथ में battery भी आपको बहुत अच्छा मिल रहा है जो कि 125 वाट चार्जर के साथ आ रहा है। तो ये सब तो ये बड़ा बड़ा specs, लेकिन अब बात करते हैं छोटा मोटा फंक्शन जो इस फोन के अंदर जानना आपके लिए जरूरी है। तो यहाँ पे आपको स्टीरियो स्पीकर इस फोन के अंदर मिल जाएगा, L P D D R five आएगा, U F S three point one आएगा, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट टू मिलेगा, वाईफाई सिक्स मिल जाएगा, अंडर display फिंगरप्रिंट सेंसर आएगा, एन एफ सी आ जाएगा, ओवरऑल moto का जेस्चर है बहुत अच्छा कूल, इसके अंदर आपको जेस्चर मिलता है वो सब मिल जाएगा। तो ये सब छोटा मोटा फंक्शन इसके अंदर आता है। तो ओवरऑल बहुत अच्छा फ़ोन भी है और छोटा मोटा फंक्शन जो है इसके अंदर बहुत अच्छा मिल रहा है, जो कि कुछ कुछ फ़ोन के अंदर आपको नहीं बताता है और ना ही मिलता है। और वहीं ये सब कुछ आपको बड़ा स्पेसिफिकेशन से लेके छोटा मोटा फंक्शन सब कुछ बहुत अच्छा प्राइस के अंदर आ जाता है। इंडिया में इसको बोलते हैं एग्रेसिव प्राइस। तो यहाँ पे अगर eight G B one twenty eight G B से इसका स्टार्टिंग वेरियंट है वो लीजिएगा तो इंडिया में इसका कॉस्टिंग पड़ेगा। वैसे चाइना में ये लॉन्च हो चुका है, जिसका कॉस्टिंग अगर इंडिया का करंट प्राइस के हिसाब से बात करें तो 42,000 के आसपास आता है, लेकिन जब ये इंडिया में आएगा तो इसका प्राइस कुछ 48,000 तक का आ जाएगा। लेकिन 48,000 इसका स्टार्टिंग वेरिएंट है, उसके ऊपर जाइएगा तो फिफ्टी, फिफ्टी फाइव थाउजेंड तक का आ जाएगा, जो कि बारह G B two fifty six G B होगा। उससे ऊपर आएगा बारह जी बी पाँच सौ बारह जी बी, लेकिन स्टार्टिंग वेरिएंट आपका होने वाला है eight G B one twenty eight, जिसका प्राइस पड़ेगा around forty eight thousand rupees. So guys ये तो ओवरऑल इस वीडियो में आई होगा आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा कि ये फोन कितना अच्छा है। ओवरऑल अगर इसका price segment forty five to fifty thousand के बीच में आता है तो one of the best phone हो सकता है, one of the best camera phone तो हो सकता है अगर इसका कैमरा जस्टिफाई करे, जितना मेगा पिक्सल ये दिखा रहा है इतना अच्छा इसका कैमरा लेंस हो तो। पर अभी भी ये इंडिया में नहीं आया, चाइना में आ चुका है। इंडिया में आने में एक महीना बाकी है, तो अगर आप एक महीना इंतजार कर सकते हैं तो आपके लिए one of the best choice ये हो जाएगा। अब बात करें मेरे बारे में, तो भाई अगर आप वीडियो में पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दिए, चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, कमेंट करिए, कोई क्वेरीज हो, कुछ जानना हो, कुछ पूछना हो तो नीचे जाके कमेंट करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, stay safe.